नमस्कार दोस्तों, गुड मॉर्निंग। एक बार आप सबका फिर से बहुत बहुत स्वागत है आप सभी के अपने YouTube channel Dear Guruji पर। सो गाइस, जैसा कि आप सभी को पता है, बीएड की अगर हम बात करते हैं, बीएड की जो तैयारी है मैं आप सभी को कई दिनों से करवा रहा हूँ और काफ़ी लोग अब फिर से कह रहे हैं सर 2021 बैच के लिए बीएड चलाइए, तो ठीक है उसके लिए मैं चलाऊँगा। बट अभी जो है ये जो पुराने स्टूडेंट्स हैं और जो इन फ्यूचर बीएड करेंगे उन सभी के लिए वीडियो जो है बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है, तो इस वीडियो को अंत तक देखिएगा। और बहुत सारे लोग, मैं अभी मेरा जो ग्रुप बना हुआ है वहाँ पे भी डिस्कशन चलता रहता है, मैं सबके डिस्कशन पढ़ता हूँ। बट यार एक बात समझो, दो दो सौ लोग, तीन तीन सौ लोग एक साथ मैसेज कर देते हो तो उसमें समझ नहीं आता है किसका आंसर दिया जाए किसका ना दिया जाए, और यही प्रॉब्लम होती है, सबके जवाब जो है वहाँ पर नहीं मिल पाते हैं। और वहाँ से जो एक कॉमन क्वेश्चन जो निकल के ज़्यादा क्वेश्चन ज़्यादा जो बार पूछा जाता है क्वेश्चन वो निकल के आता है, वो उसका जवाब जो मैं अपने वीडियो के थ्रू देता रहता हूँ। तो आज के इस वीडियो में मैं आपको बेसिकली बताने वाला हूँ भाई बीएड के बारे में। परेशान है लोग एडमिशन को लेकर के, एडमिशन को लेकर के ये परेशान है कि सर क्या मैं इस कॉलेज से करूँ तो बेटर रहेगा, मैं उस कॉलेज से करूँ तो बेटर रहेगा, सर इस कॉलेज में कम फीस लग रही है तो क्या ये बेटर रहेगा, उस कॉलेज में ज़्यादा फीस लग रही है तो क्या ये बेटर रहेगा। तो इसको लेकर के काफ़ी सारे लोग यहाँ पर परेशान हैं काफ़ी ज़्यादा। तो मैं आपको सिंपल सा बताना चाहूँगा, बीएड अगर आप किसी मान्यता प्राप्त कॉलेज से, एडेड कॉलेज, जो आपका जो यूनिवर्सिटी के लिस्ट में जो आपका कॉलेज दिया गया है वहाँ से अगर आप करते हो, समझ में आ रहा है ना। अब आप कहोगे यूनिवर्सिटी के अंडर में कौन-कौन से कॉलेज आते हैं, तो आप लोग यूपी बीएड से हो, बिहार बीएड से हो, किसी भी बीएड से हो, आप लोग उस बीएड की वेबसाइट पर जाइएगा और उस बीएड की वेबसाइट में जाएंगे तो यूनिवर्सिटी की आपको लिस्ट मिल जाएगी, उसके अंडर में कौन-कौन से कॉलेज आते हैं वो भी आपको मिल जाएगा। अगर आप लोग इसको भी नहीं ढूंढ पाते हो तो बताइएगा, मैं इसके ऊपर भी वीडियो बनाऊंगा कि कैसे आपको ढूंढना है। तो आपको उस यूनिवर्सिटी के अंडर में जो कॉलेज आते हैं, जो मान्यता प्राप्त कॉलेज होते हैं, अगर आप उसके थ्रू बीएड कर रहे हैं तो आपको ये फ़र्क नहीं पड़ रहा है कि वहाँ पे फ़ीस कितनी लग रही है, कम लग रही है, ज़्यादा लग रही है, क्या लग रहा है। सरकारी है प्राइवेट है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। कुछ लोग ऐसे हैं जो लोग चाहते हैं भाई वो प्राइवेट ही करना चाहते हैं, बट वो लोग परेशान हैं इस चीज़ को लेकर के कि ऐसे मेरे पास मतलब कॉल आते हैं, काफ़ी सारे लोगों के कॉल आते हैं, मेरे पास भी कई सारे लोगों के मेल आए, सर आप अपने लड़कों से बोल दीजिए कि मेरे इस थ्रू एडमिशन करवा लें, इतने कम में हो जाएगा एडमिशन। लेकिन मुझे पता है जब काउंसलिंग के थ्रू आपका एडमिशन हो ही जाना है तो मैं क्यों आप सभी से बोलूँ ये सब बातें, और पता नहीं वो क्या मुझे दे देंगे, मैं आपको क्या बता दूंगा। जब मुझे किसी चीज़ के बारे में कुछ श्योरिटी ही नहीं है हंड्रेड परसेंट, मैं आपको वो चीज़ क्यों आपको थमाऊँ। तो इसलिए मैं आपसे कहता हूँ कि जब आपका काउंसलिंग के थ्रू हर चीज़ें हो रही हैं, उसी यूनिवर्सिटी के अंडर में आपको कॉलेज मिल जाएगा, तो आराम से आप लोग उसके ही थ्रू जाइए, प्रोसेस के थ्रू जाइए। फिर बाद में आप अगर आप अपने मन से कोई कॉलेज ले लेते हो, अपने मन से ही कहीं कोई किसी दलाल का कॉल आया आपका, किसी ब्रोकर का कॉल आया कि मैं आपका एडमिशन यहाँ पे इतने में करवा दूँगा, मे बी वो सही करवाए, मे बी आपका एडमिशन जो अच्छी जगह करवाए, उसको कुछ बेनिफिट मिल जाए, लेकिन वो प्रोसेस जो है सही नहीं होता है। मैं आपको बस इतना ही कहना चाहूँगा। इसके अलावा गवर्नमेंट कॉलेज और प्राइवेट कॉलेज की अगर हम बात करते हैं, भाई गवर्नमेंट कॉलेज ले लो या प्राइवेट कॉलेज ले लो, कोई फ़र्क नहीं पड़ता, मैंने आपको ऑलरेडी बता रखा है। आ, गवर्नमेंट कॉलेज में फ़ीस कम लगती है, प्राइवेट कॉलेज में फ़ीस ज़्यादा लगती है। प्राइवेट कॉलेज में आपको एक फ़ायदा ये मिल जाता है कि आपको नंबर अच्छे मिल जाते हैं प्रैक्टिकल में, क्योंकि आपको पता है कि भाई बीएड में आपके जो मार्क होते हैं वो बहुत ज़्यादा मायने रखते हैं, क्योंकि मेरिट के ऊपर आपका सुपर टेट की जो वैकेंसी, सुपर टेट जो आपका होता है मेरिट के ऊपर जाता है, तो वहाँ पर बीएड का जो मार्क होते हैं वो भी आपके बहुत ज़्यादा मायने रखते हैं। तो प्राइवेट में आपको थोड़ा ज़्यादा मिल जाता है, बट वही सेम चीज़ आ जाता है कि भाई अगर आप गवर्नमेंट में भी मेहनत करते हो अच्छे से तो गवर्नमेंट में भी आपको अच्छे नंबर मिल जाएंगे, ऐसा नहीं गवर्नमेंट में नहीं मिलेगा। और गवर्नमेंट में भाई वही लड़के जाएंगे जिनके अच्छे नंबर आए हैं, जो अच्छे पढ़ने में हैं। तो अगर आपको गवर्नमेंट सीट मिल रही है तो कोई छोड़ने वाली बात नहीं है। अगर आपको लगता है कि भाई आप गवर्नमेंट नहीं कर पाओगे, गवर्नमेंट में आपको डेली जाना होता है, गवर्नमेंट में आपको डेली झेलना पड़ता है, डेली मतलब झेलना क्या पड़ता है, डेली जाना होता है, डेली आपको टाइम देना पड़ता है, आपको बीएड एक अच्छे तरीके से करना होता है, वहाँ पे थोड़ा सा बाउंडेशन होता है, तो आप गवर्नमेंट करना चाहते हो तो कर सकते हो, वहाँ पर फीस कम लगती है, वहाँ पे आपको बहुत सारी सुविधाएँ मिल जाती है। बट प्राइवेट में बस थोड़ी सी आपको आज़ादी रहती है, आप अगर कोई और भी काम कर रहे हैं, क्योंकि बीएड में काफ़ी सारे ऐसे लोग होते हैं जो कोई भी और बहुत सारे काम कर रहे होते हैं, कोई जॉब कर रहा होता है, कोई आ, कुछ और काम कर रहा होता है, कोई मान लो तैयारी ही कर रहा होता है किसी और बड़े एग्जाम की, वो सोचता है चलो साइड में मैं बीएड भी कर लेता हूँ, तो वो बीएड जो है प्राइवेट से कर सकता है, उसको ये बेनिफिट हो सकता है। तो ये प्राइवेट और गवर्नमेंट को लेकर के और ये जो ब्रोकर की तरफ से कॉल्स इस समय आ रहे हैं उसको लेकर के काफ़ी सारे लोग परेशान थे, तो मैंने आपको एक छोटा सा सॉल्यूशन देने की कोशिश की है। अगर आपके और भी कोई सवाल बनते हैं, कुछ भी होते हैं, तो आप ग्रुप में डिस्कस करिए। मुझे लगता है कि अगर इसके ऊपर वीडियो बनाना चाहिए तो मैं आपको वीडियो बना करके उसका जवाब जो है वहाँ पर तुरंत देने की कोशिश करूँगा। तो आज के इस वीडियो में सिर्फ इतना ही। अभी के लिए बाय बाय, टेक केयर, जय हिंद, जय भारत। मिलते हैं आप सभी से नेक्स्ट वीडियो में।